एक दफ़ा का जिक्र है, एक वसी सवाना के दिल में, लीव नाम का एक जवान शेर रहता था। लीव अपने गुरूर में दूसरे शेरों की तरह नहीं था। जबकि उसके बाकी ख़ानदान और दोस्तों की ज़ोरदार गरज थी जो मैदानी इलाकों में गूंजती थी, लीव की दहाड़ छोटी, डरपोक और बमुश्किल एक सरगोशी थी। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इसने कितनी ही कोशिश की, इसकी आवाज़ इतनी बुलंद नहीं होगी जितनी वो चाहता था। छोटी उम्र से, लीव ने अपने वालिद, सवाना के बादशाह की ताकत और एतमाद की तारीफ़ की। उसके वालिद की दहाड़ मीलों तक सुनी जा सकती थी, जो जंगल के हर जानवर का एहतराम करती थी। लीव ने इस दिन का ख्वाब देखा जब वो अपनी गरज तलाश करेगा और अपने वालिद को फ़ख्र करेगा, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, उसे अपने आप पर शक होने लगा। गुरूर में दूसरे शेर अक्सर उसे छेड़ते थे। लीव, तुम कब असली शेर की तरह गिर जाओगे? वो मजाक करेंगे। अगर आपको कोई नहीं सुन सकता तो आप कैसे लीडर बन सकते हैं? लीव ने इन्हें नज़रअंदाज करने की कोशिश की, लेकिन गहराई में इसे चोट लगी। इसने दूसरे शेरों से बचना शुरू किया और अपने ज़्यादातर दिन सवाना के किनारों पर घूमते हुए अकेले गुजारे। वो अक्सर छप छप कर गरजने की मश्क करता था, लेकिन उसने कितनी ही मश्क की, इसकी गरज नरम और कमज़ोर ही रहती थी। एक दिन, लंबी घास में घूमते हुए, लीव ने मोयू नामी बूढ़े, अक्लमंद हाथी को ठोकर मारी। मोयू ने कई मौसम देखे थे और वो अपनी हिकमत के लिए मशहूर थी। इसने लीव की आंखों में उदासी देखी और पूछा, नौजवान शेर तुम्हें क्या तकलीफ है? सच्चे लीडरों को सबसे ज़्यादा बुलंद आवाज़ होने की ज़रूरत नहीं है, लीव। वो हिकमत, मेहरबानी और बहादुरी के साथ रहनुमाई करते हैं। कभी कभी एक नरम आवाज़ इतनी ही ताकतवर हो सकती है जितनी बुलंद आवाज़, मोयू ने आहिस्ता से कहा। लीव ने मोयू के अल्फाज के बारे में सोचा लेकिन फिर भी गैर यकीनी महसूस हुआ। लेकिन मैं फिर भी अपनी गरज तलाश करना चाहता हूँ। म्यू मुस्कुराया। फिर शायद आपके लिए सफ़र पर जाने का वक्त आ गया है। कभी कभी हमें अपनी असली ज़ात को तलाश करने के लिए वाकिफ़ियत से बाहर कदम रखने की ज़रूरत होती है। सवाना के इस पार का सफ़र करें, और हो सकता है कि रास्ते में आपको मालूम हो जाएगा कि आप क्या हैं तलाश कर रहे हैं। उम्मीद महसूस करते हुए, लीव ने मोयू का मशवरा लेने का फैसला किया। अगली सुबह वो अपने सफ़र पर रवाना हुआ। उसने अपने गुरूर से बहुत दूर दरियाओं और पहाड़ों के पार जंगलों और सहराओं से गुजरा। रास्ते में, वो बहुत से जानवरों से मिला जिन्होंने उसे कीमती सबक सिखाया।
इसकी मुलाकात एक चीते से हुई जिसने इसे रफ्तार और चुस्ती की अहमियत सिखाई, एक कछुए से जिसने उसे सब्र की कदर दिखाई, और एक परिंदे से जिसने उसे दुनिया को एक मुख्तलिफ नुक्ता नज़र से देखने में मदद की। हर नए दोस्त ने लीव की बढ़ती हुई समझ में इजाफा किया कि मजबूत और पुरएतमाद होने का क्या मतलब है। लेकिन सब कुछ सीखने के बावजूद, लीव की दहाड़ अभी तक नहीं आई। वो फिर से मायूस होने लगा। एक शाम, जब वो पानी भरने वाले सुराख के पास आराम कर रहा था, उसने मदद के लिए एक हल्की सी चीख सुनी। इसके कान खड़े हो गए, और वो लंबी घास में से आवाज़ का पीछा करता रहा यहाँ तक कि वो एक गहरे गड्ढे में फंसे हुए एक छोटे से खौफजदा ज़ेबरा पर जा पहुँचा। मदद, मैं बाहर नहीं जा सकता। ज़ेबरा पुकारा। बगैर किसी हिचकिचाहट के, लीव हरकत में आ गया। उसने इर्द-गिर्द ऐसी चीज़ तलाश की जो ज़ेबरा की मदद कर सके और उसे एक लंबी और मजबूत शाख मिली। अपनी पूरी ताकत इस्तेमाल करते हुए उसने शाख को गड्ढे में धकेल दिया और ज़ेबरा बहिफाजत बाहर निकलने में कामयाब हो गया। बहुत शुक्रिया, ज़ेबरा ने खौफ से कांपते हुए कहा। मुझे नहीं लगता था कि कोई आएगा। लीव मुस्कुराया। मुझे खुशी है कि मैं मदद कर सकता हूँ। ज़ेबरा ने लीव को तजस्सुस से देखा। तुम दूसरे शेरों की तरह नहीं हो, वो आम तौर पर हमें डराते हैं, लेकिन तुम मुख्तलिफ हो, तुमने मुझे डराने के लिए गरज भी नहीं की, फिर भी तुमने मुझे बचा लिया।
उस वक्त लियो के दिमाग में कुछ क्लिक हुआ। हो सकता है कि मोयो सही था, शायद ये इस बात के बारे में नहीं था कि इसकी गरज कितनी बुलंद थी, लेकिन इसने दूसरों की मदद के लिए अपनी ताकत का इस्तेमाल कैसे किया। उन्होंने महसूस किया कि क़यादत सिर्फ ताकत और शोर से नहीं होती। ये हमदर्दी, बहादुरी और सही काम करने के बारे में था। पहले से ज़्यादा पर एतमाद महसूस करते हुए लियो ने अपना सफ़र जारी रखा। उसने रास्ते में मज़ीद जानवरों की मदद की और एहसान के हर अमल के साथ उसने अपने अंदर फ़ख्र का एहसास बढ़ता हुआ महसूस किया। फ़र्क करने के लिए इसे ऊंची आवाज़ में गरजने की ज़रूरत नहीं थी। इसके अमाल किसी भी आवाज़ से ज़्यादा बुलंद आवाज़ में बोल रहे थे। एक दिन, कई महीनों के सफ़र के बाद, लियो ने फैसला किया कि अब घर वापस आने का वक्त आ गया है। जब वो सवाना के करीब पहुंचा तो उसने देखा कि इसका गुरूर एक बड़ी चट्टान के साथ जमा है। उनके इर्द गिर्द हिरणों के एक गिरोह ने घेर लिया था, जो मुसीबत का बाइस बन रहे थे और मुल्क के अमन को ख़तरा में डाल रहे थे।
लियो का दिल धड़क गया। वो जानता था कि उसे कुछ करना है, लेकिन हाइना बहुत से थे और वो इससे बहुत बड़े और मज़बूत थे। एक लम्हे के लिए इसके जहन में शक फिर गया। लेकिन फिर इसे वो सब कुछ याद आया जो उसने अपने सफ़र में सीखा था, चीते की रफ्तार, कछुए का सब्र, परिंदों का नुक्ता नज़र और सबसे अहम बात, मोयो ने जो हिकमत बांट दी थी। एक गहरा सांस लेकर लियो आगे बढ़ा। हया उसकी तरफ़ मुड़ी और हंस दी। छोटे शेर तुम क्या करने जा रहे हो? अपनी खामोश धाड़ से हमें डरो। लियो लंबा खड़ा हुआ और सीधी आँखों में हाया को देखा। मुझे अपने गुरूर की हिफाजत के लिए गरजने की ज़रूरत नहीं है, उसने पुरसुकून मगर मजबूती से कहा। अब छोड़ दो वरना पछताओगे। लियो के एतमाद से घबरा गए, एक लम्हे के लिए हिचकिचाए। फिर एक एक करके वो पीछे हट गए और दूर दौर में गायब हो गए। गुरूर सलामत था। जैसे ही लियो अपने घर वालों की तरफ़ मुतवज्जे हुआ, उन्होंने हैरत से इसे देखा। इसका बाप, अजीम बादशाह, फ़ख्रिया मुस्कराहट के साथ इसके पास आया। आपको एक गरज से कहीं ज़्यादा अहम चीज़ मिली है, मेरे बेटे, आपको अपनी हिम्मत मिल गई है। लियो फ़ख्र और सुकून का एहसास महसूस करते हुए मुस्कुराया। हो सकता है कि उसने सवाना में सबसे ज़्यादा देर न सुनी हो, लेकिन इसे इससे भी ज़्यादा ताकतवर चीज़ मिली थी, इसकी हकीकी अंदरूनी ताकत। और इस दिन से लियो को न सिर्फ़ इस शेर के तौर पर जाना जाता था जिसने अपनी धाड़ पाई, बल्कि इस शेर के तौर पर जाना जाता था जो अपने दिल से रहनुमाई करता था।